नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अमित शाह ने कहा कि पंजाब में खालिस्तान की कोई लहर नहीं है और केंद्र सरकार स्थिति पर नजर बनाए हुए है। किसी को देश की एकता और अखंडता के साथ खिलवाड़ करने की छूट नहीं है। शाह ने ये बात शनिवार को एक निजी मीडिया चैनल के कार्यक्रम में कही। उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार ने अच्छा काम किया है और केंद्र ने उनका समर्थन किया है। अमृतपाल की गिरफ्तारी के सवाल पर अमित शाह ने कहा कि ऐसा कई बार होता है, पहले वो आराम से घूमते थे लेकिन आज वे अपनी गतिविधि नहीं कर सकते हैं। लंदन में भारतीय हाई कमीशन पर खालिस्तानियों के हमले के बारे में पूछे जाने पर शाह ने कहा कि मोदी सरकार भारतीय हाई कमीशन पर किसी भी हमले को स्वीकार नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि विश्व में कहीं भी भारत का दूतावास हो, उसे भारत की भूमि माना जाता है। भले ही हाई कमीशन लंदन में हो, लेकिन वो भारत का हिस्सा है। शाह ने कहा, हमने एनआईए को सक्षम बनाया है कि विदेश में भी भारत के खिलाफ कोई साजिश होती है तो एनआईए उसकी जांच कर सकती है। दिल्ली पुलिस ने केस रजिस्टर कर शुरुआती जांच की थी। हाई कमीशन से मामले की रिपोर्ट आ गई है, जिसके आधार पर एनआईए आगे जांच करेगी। अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस ने कर्नाटक में पीएफआई को समर्थन दिया और उसे सुरक्षित रखा। भाजपा सरकार ने अलगाववादी संगठन पीएफआई पर बैन लगाया। इसका सबसे ज्यादा फायदा कर्नाटक को मिला। पीएफआई के तहत हिंसा की जा रही थी, हमने इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की। इससे कर्नाटक के लोग सुरक्षित महसूस कर रहे हैं, वो इसकी तारीफ कर रहे हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।